हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। तो आज इस वीडियो के अंदर जो BA B.Sc 1st year math की जो बुक है solid geometry, उस बुक के अंदर भाई मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बताने वाला हूं, ठीक है। दो क्वेश्चन मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट्स के द्वारा पूछे जा रहे हैं कि सर हमें पहली बात तो ये बता दो कि पास होने के लिए इस बुक के कितने चैप्टर करने होंगे, ठीक है। और जो सेकंड टाइप के स्टूडेंट हैं वो पूछ रहे हैं कि सर हमें अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, फॉर एग्जाम्पल 90 टू 95% हमें मार्क्स लेके आने हैं, तो उस केस में हमें कौन से चैप्टर करने होंगे और कौन से चैप्टर हम छोड़ सकते हैं। तो कंप्लीट डिटेल मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। उसके अलावा अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। और यहाँ पर आप लोगों को BA B.Sc math, physics और केमिस्ट्री के जो लेक्चर्स हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके विजिट कर सकते हो, या आप टाइप कर लेना solid geometry by Ak, आपके सामने जो कंप्लीट प्लेलिस्ट है वो आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले यूनिट फर्स्ट की बात करते हैं भाई। यूनिट फर्स्ट के अंदर ये वीडियो जनरली जीजे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है ना, उनके लिए नहीं है, उनकी कुछ अलग बुक है, वो सेकंड सेमेस्टर में आएगी, उसके अंदर ये ऐड है। तो जनरली KUK, MDU, CDLU, ठीक है, जितनी भी यूनिवर्सिटी है, CRSU, उनके बारे में ये वीडियो है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल भाई फर्स्ट यूनिट के अंदर आप लोगों के 5 चैप्टर हैं, ठीक है। कितने चैप्टर हैं? 5 चैप्टर हैं। अब पहली जो कंडीशन है वो ये लेके चल रहा हूं भाई कि जिन स्टूडेंट्स को सिर्फ पास होना है उनको क्या करना चाहिए। तो यहां पर आप लोग फर्स्ट और सेकंड चैप्टर कर सकते हो, ठीक है। मैं लिख रहा हूं यहां पर फर्स्ट और सेकंड चैप्टर कर लेना। यहां से आप लोगों के यूनिट कंप्लीट होने के चांसेस हो जाते हैं। कई बारी जो एक क्वेश्चन है यूनिट चैप्टर थर्ड से आ जाता है, बट अगर आपको पास होना है तो 2 चैप्टर कर लो, मोर देन एनफ है, ठीक है। ये थी यूनिट फर्स्ट की बात, राइट। अब बात आती है यूनिट सेकंड की। तो यूनिट सेकंड में भाई आप लोग कर लो सिक्स्थ चैप्टर, ठीक है। यूनिट सेकंड में कौन सा चैप्टर करना होगा? सिक्स्थ चैप्टर। तो ये तीसरा चैप्टर हो गया, ठीक है, नंबर 6। उसके बाद बात आती है यूनिट थर्ड की। यूनिट थर्ड में भाई एक ही चैप्टर है, चैप्टर नंबर 9, राइट, कॉनिकॉइड। अब इसके अंदर क्या करना होगा, यहां पर आप लोगों को अगर पास होना है तो पोलर इक्वेशन से, ठीक है, जो कोनिकॉइड की पोलर इक्वेशन है वहां से क्वेश्चन बनता है। तो मान के चलो आप लोगों को ये 9.3 से पहले जितने एग्जाम्पल है वो करने होंगे, ठीक है। तो ये 9 चैप्टर हो गया हाफ, आधा, राइट। और अब बच गए ये 3, यूनिट 4 में 4 चैप्टर। यहां से आप 10th और 11th कर लो, राइट। इतने चैप्टर करने के बाद 1 2 3, ये आधा हो गया, 4 5 6.5, ठीक है। 13 में से अगर आप सिक्स एंड हाफ चैप्टर कर लेते हो तो आपका जो स्कोर है ना वो मैं बता रहा हूँ, आप नियर अबाउट हाफ परसेंट गेन कर लोगे।
अगर आपका एग्ज़ाम 27 मार्क्स का होता है, 30 मार्क्स का होता है, तो एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, आपका एग्जाम 80 मार्क्स का होता है, ठीक है, तो आपके नियर अबाउट इतने चैप्टर करने से 40 के आसपास नंबर आ जाएंगे, ठीक है। ये मैंने बता दिया 40 के आसपास, यानी कि हाफ तक आप लोगों को पहुंचा दिया। अब यहाँ पर अगर आप लोग एक दो चैप्टर छोड़ना चाहते हो तो ये चैप्टर कर लेना, ये छोड़ देना, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो नियर अबाउट छः चैप्टर तो आपको करने ही पड़ेंगे पास होने के लिए एटलीस्ट, ठीक है। तो तेरह में से छः चैप्टर कर लेते हो तो आपके पास होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अब जो सेकंड केस आता है भाई, सेकंड केस आता है सर हमें अच्छे मार्क्स लेके आने हैं और कोई रिस्क नहीं लेना, हम चाहते हैं कि जितने भी क्वेश्चन आए यूनिट वाइज हर यूनिट हमारी क्या हो जाए, अटेम्प्ट हो जाए। तो उस केस में सुन लो, उस केस में भाई फर्स्ट यूनिट में आप एक चैप्टर और कर लेना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, जो कोई रिस्क लेना ही नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि हमारी पूरी यूनिट कवर होनी चाहिए हर हाल में, तो उनके लिए फर्स्ट चैप्टर करना जरूरी है, सेकंड चैप्टर करना जरूरी है, थर्ड चैप्टर करना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद यूनिट सेकंड की बात आती है तो फेर से क्वेश्चन बढ़ जाता है, ठीक है। उसके बाद आप कौन कर लोगे तो हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओगे कि जो क्वेश्चन आएगा वो अटेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। यूनिट के अंदर जो क्वेश्चंस आएंगे वो सारे क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, अटेम्प्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों का सिक्स्थ और सेवन्थ भी आ गया। उसके बाद नाइन्थ चैप्टर सेम रहेगा कि आप लोगों को नाइन पॉइंट थ्री तक करने ही होंगे, क्योंकि ये चैप्टर जनरली मेरी बुक के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो इस चैप्टर के अंदर जो आप लोगों की एक्सरसाइज है वो कितनी है, एक्सरसाइज है भाई सात, ठीक है, नाइन पॉइंट सेवन तक है। तो आप नाइन पॉइंट थ्री से पहले जितने भी एग्जाम्पल हैं प्लस में नाइन पॉइंट फोर से पहले जो एग्जाम्पल है, ठीक है, ये कर लेना। तो जो अच्छे मार्क्स लेना चाहते हैं वो नाइन पॉइंट फोर तक पहुंच जाना भाई, ठीक है, डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, राइट। अब यहाँ पर चैप्टर बचते हैं आप लोगों के चार, तो चार में से दो कर लेना, टेंथ और इलेवेंथ, ठीक है, कितने कर लेना, टेंथ और इलेवेंथ, और कोई ज़्यादा ही करना चाहे तो एक और कर लेना ट्वेल्थ, बाकी टेंथ और इलेवेंथ से क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर चैप्टर कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात साढ़े सात, तो ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ पर एक चैप्टर और कर सकते हो ट्वेल्थ, बाकी दो चैप्टर भी कर लोगे टेंथ और इलेवेंथ, यहाँ से क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसीजर है, ये देख लो एक बारी। अगर आप इतने चैप्टर कर लेते हो ना, आपके जो मार्क्स हैं वो बहुत अच्छे आएंगे, ठीक है। ये जो मैंने चैप्टर बताए हैं ना पास होने के लिए, इतना भी कर लेते हो तो आधे से ज़्यादा नंबर आ जाएंगे, ठीक है, हाफ से ज़्यादा क्रॉस कर जाओगे, नियर अबाउट सिक्सटी परसेंट मार्क्स आ जाएंगे इतने चैप्टर करने से, ठीक है। और इतना कर लेते हो तो भाई आपके नंबर बहुत अच्छे आने वाले हैं, ठीक है। तो ये थी solid geometry की। और अगर आप लोगों को ऐसी ही वीडियो चाहिए Algebra Calculus, तो वो भी आप लोगों को जल्दी मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना। Thanks for watching Creative Study Ak, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद नेक्स्ट बुक।